स्री शिवाई नमस्तुब्यम दर्शको कैसे हो आज अगरते हैं कि आप सब स्वस्तेम सुरक्षित होंगे दोस्तों हमारे कीवर में धन का बहुती बड़ा महतो होता है क्योंकि जिस इंसान की पास धन होता है वह इंसान अपने जीवन की सभी परकार की पुर्तियों को पूरा कर सकता है सभी परकार की कम्यों को पूरा कर सकता है अपने घरवालों की सभी परकार की जो भी जरूरत होती हैं उनको पूरा कर सकता है इसी प्रकार दोस्तो आज हम आप लोगों को एक छोटा सा ऐसा चमतकारी महामंत्र बताने जा रहे हैं जिसको अगर आप लोग रातरी में सोने से पहले बोल देते हो तो दोस्तो आपके जीवन में धन को लेकर जो समझे आ रही होगी वह खत्म होगी और दोस्तो आज जब हम आप लोगों किस वीडियो के महाध्यम से बताएंगे कि आप लोगों को किस परकार से इस उपाय को करना है लेकिन अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी ही चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले हर बार की तरह कॉमेंट में सरी श्योय नमस्तुब्यम अविशा लिखे हैं तो दोस्तो पूज गुर्देव की संकला में बहुत ये अच्छा उपाई है और ये उस उपाई को करने से धन को लेकर जो समश्य आ रहे होगी वह दूर होगी तो दोस्तो आप लोगों को रातरी में सोने से पहले यानि की संध्या का जो समय होता है यानि की परदोस का जो समय होता है जिसे हम साम का समय कहते हैं उस समय में आप लोगों को दोस्तो ज्यादा कुछ नहीं करना है मातर आप लोगों को हात्मु दोकर आप लोगों को एक दीपा खुजुलित करना है अपनी घर में ही और दीपा खुजुलित करकर दोस्तों आप लोगों को अपने आखे बंद करकर और आप लोगों को ग्यारा बार मातरी समंत्र का जाप करना है दोस्तो इस मंतर का जाप आप लोगों को ग्यारा बार करना है और ग्यारा दिन तक आप लोगों को संध्या के समय लगातार ग्यारा दिन तक आप लोगों के समंतर का जाप ग्यारा बार करना है अवश्या करें धन को लेकर जो समयश्य होगी वे दूर जल्द से जल्द होगी आप लोगों को पड़नाम खुद प्राप्त होगा जानकार अच्छे लगी चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक अवश्या करें